ओ गाईज आज शाम को फिर से मैं वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ एक ही टीशट है इसके लिए कुछ मस सोचे के मैं वीडियो शूट करने के बाद फिर से नाइटी पहल लेती हूँ इसलिए अभी रिशी गया था सेविंग और हैर कटिंग करने के लिए जाके देखिए मैं लाया है और बीग बसकेट से कुछ आया है हाँ बीग बसकेट से ही यह मिश्टी दोई मादा डेरी मिश्टी दोई बीग बसकेट से में ना ओडर की थी वही आया है अच्छा और ये एलेटीन का लिक्विड लीब कलर यह कितना प्राइज लिया है यह 120 रुपीज लिये है तो यह कलर में आप लोगों को लगा के दिखाती हो कैसे लग रहा है मैंने लगाया है ऐसा कलर आ रहा है बस बहुत लीब में न फट गया था होट फट जाता है बोलते हैं अभी कैसा लग रहा है कोई मेकप बगारा नहीं किया न इतले ऐसा अजीब सा लग रहा है तेरे होटों को ठीक है चला कोई बातिया अभी नीचे जाती हो कुछ लेना है कर्मा गरम समोसा लेने पता नहीं मिलेगा के नहीं मिला तो आके मैगी बनाएं उसको मैगी दे दिया उसको मैगी देने के बाद मेने शाम की आरती की अभी जा रहें को कुकु को लेने हैं मैं बाल भी ठीक से नहीं का नहीं मैं चलते हैं लिट्स कर दिया और चलते हैं चलते हैं बड़ी को लेने हैं अज मैं आप लोग को गिजर्ट यानिके चिकन तो इसके लिए पहले मुझे जो करना है, चलिए इसको मिन अच्छे से क्लीम कर लिए है जी ज को मतलब पानी में पहले धो के उसके बाद नमक से मैश किया, मैश करके फिर नौर्मल पानी में धोया अब अब आलना है गरम बने यह पानी को उबल आएगा ना तब जाके इस पानी में डाल देंगे उबल आगे ऐसा जब उबल आएगा ना तब यह सब छोड़ेंगे इसको बॉल नहीं होने देंगे बस उबले हुए पानी में 5 मिनुट्स तक रखतेंगे पर गयास पर मैंने कराई बिठा ले और कराई पर ऑईल भी गरम कर लिया है अब इसमें डालेंगे फुरन पहले से ऑल है कि मैंने यहां पर आलू फ्राइ करके रख दिया है उसी ओल में मैं थोड़ा सा और ऑल डाल के डाल रही हूं फुरन दार्चीनी लॉंग और छोटा एल डाली है और एक तेच पत्ता अब डाल दिया दो मेडियम साइस का ओनियों इस साइस का मैंने ओनियों ली थी प्याज इस साइस का दो प्याज मैंने कट करके डाला है अब डाल दिया है एक टामाटर इस साइस का छोटा टामाटर है इसलिए दो डाल दिया अब इसको बोईल किया हुआ स्टॉमयक डाल दिया सब कुछ एक सत्फ्राइ करना है पर पेस्ट बढ़ेगा अब डाल देंगे एक अनियों पिस्ट वो ओयल में भी डाय सकते थे भूल गई थे इसलिए अभी डाला कोई पड़वा नहीं बस डालने के बाद अच्छे से फ्राइ करना पड़ेगा अब डाल देंगे हल्दी पाउडर तीखा आप लोग जितना खाते हों समझ के डालना है चीली पाउडर डाल दी है यह जींजर पेस्ट एक टिस्पून जींजर पेस्ट यहां से पानी निकल आया इसको सुखाना पड़ेगा जब सुख जाएगा उसके बाद आप को डाल सकते हैं इसका खुद का पाने है एक टी स्पून जीर पाउडर डाल दी है है यहजाग सब्सक्राइल ङ्लीप हाट अब दरत फोटा लेंगे ज्व्येस्ट बलेगे जयादा समेल हो जाएगा यह देखिए दिरे दिरे इसका पानी सूख रहा बर्तब टामाटार को मेने ऐसे खुंती के साथ पीस लिए अब डाल देंगे फ्राई किया हुआ अलो नमक सब कुछ अच्छे से मिक्स करना है 5-10 मिट्स तक इसको मिक्स करना है अभी मैंने डाल दिया थोड़ा सा चीनी और यह डालेंगे सन्राइज गराम पाउडर डाल है है कि अग्स करना है यह दिखिए कैसे फ्राई हो गया पुरा पानी सुक्किया अब इसमें डालेंगे गराम पानी सितना ग्रेवी आप लोग पसंद करते हैं उस ही सबसे पानी डालना है आलू और इसको अच्छे से फिर बॉयल करना है अब इसको ढख देंगे मीडियम टू लो फ्लेम में रखके आई थी गई थी अभी दस मिनिट बाद आके देखें आलू बॉयल हो गया है पर इसको थोड़ा सा सुखाना है इतना पाने पाने नहीं रखेंगे ग्रेवी इसलिए हाई फ्लेम में कर दिया सब कुछ बॉयल हो गया बस पाने सुखाने के लिए मैंने के इसको हाई फ्लेम में कर दिया अब इसको डाल इसमें डाल देंगे धानिया बत्ता कोरियंडर लीफ नहीं देखिए बानी सुख रहा है कैसे उबाला रहा है मैं रोटी के साथ खाएंगे इसके ज्यादा ग्रेवी नहीं रखेंगे इसको रोटी पराथा राइस के साथ भी आप लोग खा सकते हो जो लोग खाते है और स्टॉमक और रोग ऐसे बना सकते हो यह देखिए मैंने ऐसे ग्रेवी रखा है मेरा स्टॉमक करी बन के रेडी चिकन स्टॉमक करी अगर मेरा वीडियो अब लोग का अच्छे लगा तो जरू सब्सक्राइब करें